गुड मॉर्णिंग स्टूडेंट आज आपको आपकी इंग्लिश ग्रामर का फर्स चैप्टर समझाया जा रहा है जिसका नेम है दस सेंटेंसेज ए सेंटेंसेज इस अ ग्रूप और वर्ड विच विगेंस विद अ कैपिटल लेटर आपका कोई भी सेंटेंस हो उसका फर्स लेटर बनता है और सेंटेंस के एंड में full stop, interrogative mark, question mark interrogative mark और question mark दोनों एक ही होते हैं आप किसी भी नाम से बोल सकते हैं जिसका sign ये होता है और exclamation mark ये लगाना जरूरी होता है इस exercise में आपको फर्स सेंटेंस दिया है इसमें आपके दा का T small letter में बना हुआ है और last में ना ही आपका full stop है ना interrogative mark है ना ही exclamation mark है तो आपको इस sentence को complete करना है तो देखिए आपका first sentence के दा का T आपको capital बनाना है दा, डा, बाग, एड़, दा मैन यह आपका simple sentence है इसलिए last में full stop लगा है second sentence